नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में एक बार फिर से। और आज के इस लेक्चर में हम, जैसे कि पिछले लेक्चर में ही हमने आपको बताया था कि नेशनल और इंटरनेशनल current affairs का जो सीरीज है Competition Community वापस से रिज्यूम कर चुका है। पिछले लेक्चर में हमने 1 अप्रैल से लेकर 7 अप्रैल तक के जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी को डिस्कस किया था। आज के इस लेक्चर में हम यहां पर डिस्कस करेंगे, ओके, यहां पर डेट गलत लिखा हुआ है, इसे थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा। आज के इस लेक्चर में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो करने वाले हैं आपका कब से, 8 अप्रैल से लेकर आज तक, यानी कि 17 अप्रैल तक के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सभी को यहां पे हम डिस्कस करेंगे। आप किसी भी कोने में बैठे हो, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हो, जहां पर current affairs का इंपॉर्टेंस है, जहां पर current अफेयर के आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन आप इस सीरीज के माध्यम से कर सकते हो। आपको बहुत सारे फायदे मिलेंगे, आप बहुत अच्छा स्कोर करके आओगे, बहुत सारे आपके डायमेंशंस कवर होंगे। यहाँ पे अगर उस current affairs से रिलेटेड कुछ स्टैटिक पार्ट भी अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो उसे भी डिस्कस किया जाता है। तो हर तरह से ये लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद होगा। बहुत ज्यादा आपको एफर्ट लगाने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि हम वीकली सीरीज करते हैं और वीकली सीरीज में आप थोड़ी बहुत चीजों को आगे बढ़ाकर और बेहतर तरीके से प्रिपरेशन आप कर सकते हैं। क्लियर बात है? तो चलिए, जैसे मैंने आपको बोला कि आज के इस लेक्चर में हम कब से कब तक रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो 8 अप्रैल से लेकर आज तक, यानी कि 17 अप्रैल तक के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन सभी को यहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे मैं बता दूं कि अगर आप CGPSC एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं और अगर आप मेरे साथ एसे राइटिंग पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं कि कैसे एक अच्छा निबंध लिखा जाता है, तो आप Competition Community के इस कोर्स से जुड़ सकते हैं। शुरू हो चुका है 15 अप्रैल से ही। एप्लीकेशन पे लाइव क्लासेस भी अवेलेबल होते हैं, एप्लीकेशन पे रिकॉर्डेड क्लासेस भी अवेलेबल होते हैं। तो आप ये मत सोचना कि 15 से शुरू हो गया तो कुछ लेक्चर्स आपके छूट जाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। सारे लेक्चर्स आपके एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। बस आप बेहतर तरीके से अगर आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं कि कैसे एक अच्छा निबंध लिखा जाता है, कैसे आप इसमें मैक्सिमम स्कोर कर सकते हो, कैसे आप बहुत सारे डायमेंशंस को कवर कर सकते हो, कैसे अपने आप को बांध कर एक बेहतर उत्तर लिख सकते हो, तो इस कोर्स का हिस्सा जरूर बने। अधिक जानकारी के लिए Competition Community के एप्लीकेशन पर विजिट कर लें, या फिर नीचे दिए गए नंबर जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है या फिर यहां पर जो दिया हुआ है उन नंबर्स पे कॉल करके हमसे संपर्क कर सकते हैं या एप्लीकेशन पर विजिट कर सकते हैं। क्लियर? चलिए तो शुरू करते हैं आज का हम अपना पहला टॉपिक, जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ना सिर्फ आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, बल्कि अगर आप कुछ ऐसे एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं जहां पर मेंस का एग्जामिनेशन भी होता है तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। क्योंकि जब भी हम वाइल्ड लाइफ वाइल्ड लाइफ प्रोडक्शन की बात करते हैं, जब भी हम टाइगर कंजर्वेशन की बात करते हैं, तो ये टॉपिक हमेशा हमारे सामने होता है, इनके आंकड़े हमेशा हमारे सामने होते हैं, क्योंकि यहां से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक हो जाती है। टाइगर क्या है, सॉरी टॉपिक क्या है, तो टॉपिक है बाघ जनगणना 2022, यानी कि टाइगर सेंसस 2022।
हाल ही में रिलीज किया गया है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। ये इस वर्ष अगर हम देखें तो ये पांचवा रिपोर्ट है, किससे संबंधित? बाघों की जनगणना से संबंधित, इनके सेंसस से संबंधित। सबसे पहली बार जब रिलीज किया गया था तो उस समय बाघों की स्थिति क्या थी और आज बाघों की स्थिति क्या है, सारे आंकड़े यहां पर हम डिस्कस करेंगे ताकि आपका एक एक पॉइंट यहां पर क्लियर हो। सबसे पहले पॉइंट पे याद रखिएगा कि प्रत्येक चार वर्ष में इस रिपोर्ट को रिलीज किया जाता है और यह जो है पांचवा रिपोर्ट है। सबसे पहले इसके कुछ इंपॉर्टेंट जो फीचर्स हैं या फिर की पॉइंट्स हैं हम उस पर देखेंगे, उसके बाद फिर हम इस जनगणना की रिपोर्ट के कुछ एनालिसिस भी वहां पर करेंगे। सबसे पहले तो जैसे मैंने आपको बताया कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा बाघ गणना 2022 को पांचवें चक्र यानी कि फिफ्थ ईयर रिपोर्ट है, जैसे मैंने आपको बताया, इसे हाल ही में रिलीज किया गया है। इससे लास्ट वाला जो रिपोर्ट था वो कब रिलीज हुआ था? तो वो रिलीज हुआ था आपका 2018 में। और 2018 से अगर हम 2022 को कंपेयर करते हैं तो यहां पर 2018 से 2022 में बाघों की संख्या में 6.7% की वृद्धि देखी गई है। लेकिन यहां पे एक पॉइंट आप याद रखना, यहां पे आप वैल्यू एडिशन के तौर पर याद रखना कि जब हम 2014 की रिपोर्ट को देखते हैं और 2014 की रिपोर्ट से हम 2018 की रिपोर्ट को कंपेयर करते हैं तो यहां पे जो इंक्रीमेंट हुआ था ना, बाघों की संख्या में जो वृद्धि हुई थी ना, वो ऐतिहासिक था, क्योंकि यह वृद्धि जो है वो लगभग 33% के आसपास था, जो एक बहुत बड़ा नंबर है। लेकिन 2018 से 2022 जब यह रिपोर्ट रिलीज हुआ, जब हम इन वर्षों को कंपेयर करते हैं तो सिर्फ वृद्धि जो है 6.7% दर्ज की गई है। बात समझ आ रहा है? चलो आगे हम यहां पर बढ़ते हैं, कुछ की पॉइंट्स देख लेते हैं कि आखिर बाघों का जनगणना कैसे होता है। तो जिन एरिया में टाइगर्स रहते हैं या फिर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज अगर हम कह लें या फिर टाइगर रिजर्व्स कह लें या नेशनल पार्क्स कह लें, जिन एरिया में रहते हैं उस एरिया में बहुत सारे कैमरे लगाए जाते हैं। उन कैमरे के माध्यम से, सैटेलाइट्स के माध्यम से बाघों का गणना किया जाता है। इसके लिए 20 राज्यों के वन आवासों को शामिल किया गया इस रिपोर्ट में। और इसके बाद कितने कैमरे लगाए गए हैं आपको पता है? 32,588 स्थानों पर कैमरे लगाए गए। और इतने कैमरों के आधार पर यहां पर कितनी तस्वीरें खींची गई? चार करोड़ सत्तर लाख इक्यासी हजार आठ सौ इक्यासी फोटो जो है क्लिक किए गए। उसके बाद पता लगाया गया कि प्रेजेंट टाइम पर 2022 में इन चार सालों में भारत में बाघों की स्थिति किस प्रकार से है। बात समझ आ रही है? चलिए इसके बाद यहां पर आप यहां पर आप समझने की कोशिश करो कि जब पहला रिपोर्ट रिलीज किया गया कब?
2006 में सबसे पहला रिपोर्ट रिलीज किया गया था और इसी समय नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का गठन भी किया जाता है। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के बारे में हम थोड़ा सा चर्चा आगे करने वाले हैं, लेकिन बस यहां पर बेसिक बता रहा हूं। अब इसके बाद 2006 में जब बाघों की गणना की गई तो भारत में 1411 बाघ ही थे। उसके बाद नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का जब गठन होता है तो वो टाइगर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए इनका गठन बार-बार किया जाता है। अब इस समय 2010 में बाघों की संख्या चार साल बाद फिर गणना किया जाता है तो 1706 होता है, थोड़ा इंप्रूव होता है। फिर 2014 में जब बाघों की गणना किया जाता है तो 2226, 2018 में सबसे ज्यादा बढ़ोतरी हुआ, लगभग 33% इंक्रीज हो गए यहां पर, और बाघों की संख्या 2967 यानी कि लगभग 3000 के आसपास पहुंच गया। और 2022 का यह रिपोर्ट कहता है कि भारत में बाघों की संख्या 3167 है। और अगर हम 2018 से कंपेयर करें कि कितने बाघों की संख्या यहां पर बढ़ी है, तो याद रखिएगा 200 बाघों की संख्या जो है वो बढ़ी है। यहां पर कौन से राज्य में बाघों की संख्या में गिरावट दर्ज की गई है और कहां पर बाघों की संख्या में वृद्धि देखी गई है, तो ज्यादातर मामलों में अगर आप देखोगे तो भारत का जो शिवालिक वाला एरिया है, शिवालिक हिमालय वाला एरिया है, ऊपरी राज्यों में या फिर गंगा तटीय मैदान में जहां पर बाघों की संख्या है वहां पर वृद्धि देखने को मिला है। और इसके अलावा अगर हम बात करें झारखंड, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, इन राज्यों में बाघों की संख्या में गिरावट देखने को मिला है। क्लियर बात है। चलिए हम यहां पर एक बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट एजेंसी, बहुत ही इंपॉर्टेंट अथॉरिटी जिसका नाम है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। इसी अथॉरिटी के द्वारा बाघों को प्रोटेक्ट करने के लिए अलग-अलग स्कीम्स चलाए जाते हैं, जो आंकड़े रिलीज किए जाते हैं, जो तथ्य बताए जाते हैं, फिर जो रिसर्च किया जाता है इसी अथॉरिटी के द्वारा किया जाता है। तो इसका गठन कब किया गया था? तो इसका गठन किया गया था, हालांकि यह एक्ट पार्लियामेंट में पास हुआ 2005 में, लेकिन यह अथॉरिटी काम करना शुरू करती है, इफेक्टिव होती है वर्ष 2006 में। और अगर हम इसका बात करें कि क्या है ये, किसके तहत किया गया है, तो एक स्टैच्यूरी बॉडी है, यानी कि पार्लियामेंट में एक अमेंडमेंट किया गया। किसमें किया गया? तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में अमेंडमेंट किया गया और इसका अमेंडमेंट 2006 के तहत में होता है और इसी के तहत नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का गठन किया जाता है। इसकी स्थापना पर्यावरण और वन मंत्री की अध्यक्षता में किया जाता है, किया गया था। क्लियर है, यहां तक सारी चीजें समझ आएगी। चलो बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। देखो जितने भी पॉइंट्स हैं ना, जो भी यहां पर बताया जा रहा है, सारे पॉइंट्स को आप अलग नोट कर लेना और उन पॉइंट्स को नोट करने के बाद शॉर्ट नोट्स हमेशा बनाना ताकि आप एक बेहतर तरीके से बाद में रिवाइज कर सको चीजों को। क्लियर है? चलिए, तो इसके बाद हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है। हम बात करते हैं इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की। पिछले वाले टॉपिक में भी हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था जो था किससे रिलेटेड? लिथियम से रिलेटेड था।
आने वाले समय में कहा जाता है कि अगर आप इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की तरफ जाते हो तो इलेक्ट्रिकल व्हीकल का ही आने वाले समय में जमाना है। तो इसीलिए लिथियम की डिमांड हमने पढ़ा था पिछले बार में कि जम्मू कश्मीर में किस तरह से भारत को लिथियम का भंडार मिला है, जिस तरह से सऊदी अरेबिया जैसे कंट्रीज को या फिर अरबियन कंट्रीज को ऑयल के नेचुरल गैसेस का भंडार मिलने के बाद उनकी इकोनॉमी जिस तरह से आगे बढ़ी, उसी तरह से भारत की इकोनॉमी भी आगे बहुत तेजी से आगे बढ़ सकता है अगर उसके पास में लिथियम का रिसोर्सेज बहुत ज्यादा मात्रा में मिलता है। तो इसकी शुरुआत हो भी चुकी है, छत्तीसगढ़ में भी इसे खोजा गया है और साथ ही साथ आपका जम्मू कश्मीर में भी एक बहुत बड़ा भंडार मिला है। अब इलेक्ट्रिकल व्हीकल से रिलेटेड आपको हमेशा कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिल ही जाएंगे। क्लियर बात है? तो यहां पर एक मिशन है, इस मिशन का नाम है 50 K E V four E C O. इस मिशन को जारी किसके द्वारा किया गया है? सिडबी के द्वारा। सिडबी का मतलब क्या होता है? Small industry development bank of India हम इसे कहते हैं, जैसा कि नाम से ही क्लियर है। अगर आप यहां पर स्मॉल इंडस्ट्री डेवलप करना चाहते हैं तो ये small industry development bank of India आपको फंड प्रोवाइड करती है, आपको प्रमोट करती है। अगर किसी तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर स्मॉल इंडस्ट्री के लिए डेवलप करना है तो उसमें यह सहयोग प्रदान करती है। आगे हम इसके बारे में और चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल इतना समझ लो कि सिडबी के द्वारा एक मिशन शुरू किया गया है इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को प्रमोट करने के लिए, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए, सुविधा प्रदान करने के लिए कि चार्जिंग स्टेशंस कैसे होने चाहिए, कितनी दूरी पे होने चाहिए, कहां पर होने चाहिए, टू व्हीलर व्हीकल्स के लिए किस तरह से होने चाहिए, थ्री, थ्री व्हीलर व्हीकल्स के लिए किस तरह से होने चाहिए, फोर व्हीलर व्हीकल्स के लिए किस तरह से होने चाहिए। तो ये सारे इंफ्रास्ट्रक्चर्स को बूस्ट करने के लिए इस मिशन को शुरू किया गया है। ठीक है, इस मिशन को प्रेजेंट टाइम पर एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया गया। आप बोलोगे पायलट प्रोजेक्ट क्या होता है? पायलट प्रोजेक्ट का मतलब यह है कि अगर गवर्नमेंट को कोई स्कीम शुरू करना है और अगर गवर्नमेंट को लगता है कि क्या ये स्कीम सक्सेसफुल होगा, क्या जो हम ड्राफ्ट तैयार कर रहे हैं ये सही तरीके से इंप्लीमेंट होगा, तो अगर यहां पर गवर्नमेंट के पास में बहुत सारे तथ्य नहीं होते, बहुत सारे प्रूफ नहीं होते कि ये सक्सेसफुल होगा, तो गवर्नमेंट पहले उसे छोटे स्तर पर शुरू करती है और उसी छोटे स्तर पर जो इस स्कीम को शुरू किया जाता है तो उस स्कीम को हम पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर प्रदर्शित करते हैं। क्लियर है? अब इस योजना का उद्देश्य इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स के किफायती यानी कि बहुत सस्ते रेट पे पहुंच सकें, क्योंकि अभी बैटरीज ये सब सारे उसके जो इक्विपमेंट सब बहुत महंगे मिलते हैं, तो इसलिए बहुत कॉस्टिंग होता है। लेकिन आने वाले समय में एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने की कोशिश है जिसके तहत इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को सस्ती कीमत पर प्रमोट किया जा सके। क्लियर? ये इसका जो है वो ऑब्जेक्टिव है। बस इस मिशन के बारे में याद रखिए, हो सकता है कि यह मिशन किसके द्वारा शुरू किया गया है या यह मिशन किससे संदर्भित है, तो यहां पर आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्लियर है? सिडबी के बारे में यहां पर थोड़ी सी बातें जान लो। जैसे मैंने बोला कि इसका पूरा नाम है small industry development bank of India. इसको स्टैब्लिश कब किया गया था? तो 2 अप्रैल 1990 को इसे स्टैब्लिश किया गया था। यह एक रेगुलेटरी बॉडी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में आती है। और जैसे नाम से ही क्लियर है, ये हमारे देश में स्मॉल इंडस्ट्रीज को प्रमोट करने का कार्य करती है। और अगर इसका हेडक्वार्टर आपसे पूछा जाए तो इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ, उत्तर प्रदेश। ठीक, चलिए अगला जो हमारा टॉपिक है वो है राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22, यानी कि स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स 2021 और 2022। यहां पर राज्य दर्जा दक्षता यानी कि एनर्जी एफिशिएंसी की बात हो रही है। इसका मतलब यह हुआ कि राज्य किस तरह से अपनी एनर्जी का इस्तेमाल कर रहा है या फिर ग्रीन एनर्जी में किस तरह से कन्वर्ट होने के लिए एफर्ट लगा रहा है, या फिर अगर कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन कर रहा है एनर्जी को प्राप्त करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी प्राप्त करने के लिए, तो उसकी मात्रा किस प्रकार से है और उसे काउंटर करने के लिए सरकार द्वारा किस प्रकार से जो है एफर्ट लगाए जा रहे हैं। तो इन्हीं सब अगर हम बातों पर करें तो राज्यों के बीच में एक प्रतिस्पर्धा उत्पन्न करने के लिए, ताकि भारत ने जो कमिट किया है ग्लोबल लेवल पे कि हम 2070 तक शून्य कार्बन एमिशन वाला देश बनेंगे, यानी कि शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला देश हम यहां पर होंगे। इसीलिए भारत शुरू किया राज्य दर्जा दक्षता सूचकांक, ताकि यहां पर राज्यों के बीच में जो है वो प्रतिस्पर्धा बना रहे और इस लक्ष्य को हासिल किया जा सके। तो हाल ही में इसे जारी किया गया है। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हम यहां पर देख लेते हैं। यह सूचकांक सबसे पहले आप देखोगे कि किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो यह सूचकांक जो है alliance for an energy efficient economy के सहयोग से ऊर्जा दक्षता ब्यूरो, जो कि विद्युत मंत्रालय के तहत एक बॉडी है जो कि रेगुलेट करती है इस रिपोर्ट को और आंकड़े अलग-अलग तरीके से पेश करती है। इसके द्वारा ऊर्जा दक्षता में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की वार्षिक प्रगति का आकलन किया जाता है। क्लियर बात है। अब यहां पे कौन से राज्य फ्रंट रनर है और कौन से राज्य अचीवर श्रेणी में आते हैं, ये आपके लिए बहुत जानना जरूरी हो जाता है, क्योंकि जब भी आपसे राज्यों के बारे में पूछा जाता है, हो सकता है कि इनमें से कौन सा राज्य राज्य दर्जा, राज्य, सॉरी, राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक के अनुसार फ्रंट रनर श्रेणी में आते हैं। फ्रंट रनर श्रेणी में उन राज्यों को रखा गया है जिनका स्कोर 100 में से 60 से ज्यादा हो, वो फ्रंट रनर की श्रेणी के कैटेगरी में रखा गया है। जैसे यहां पर कौन सा राज्य आ जाता है, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, असम, चंडीगढ़, और इन, ये सारे जो राज्य हैं, ये चार पांच राज्य हैं, ये कहां पर आते हैं, फ्रंट रनर में आते हैं। जबकि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश ने पिछले सूचकांक के बाद सबसे अधिक सुधार किया है। जो पिछला रिपोर्ट था उसके अकॉर्डिंग यहां पर तेलंगाना और आंध्र प्रदेश सबसे सुधार वाले कैटेगरी में रखे गए हैं। इसके अलावा अचीवर श्रेणी में कौन-कौन से राज्य आते हैं जिनका स्कोर 50 से 60 के बीच में है, और ये राज्य कौन-कौन से हैं, असम, हरियाणा, महाराष्ट्र और पंजाब। और बाकी जो स्टेट बच गए वो नीचे कैटेगरी में आते हैं, जिनका स्कोर अभी 50 से कम है, उन्हें बहुत सुधार करने की जरूरत है, उन्हें बहुत इंप्रूव करने की जरूरत है। क्लियर है? यहां पे एक हमने एजेंसी की बात की जिसका नाम है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। इसके बारे में आप समझ लीजिए, इसकी स्थापना 1 मार्च 2002 को विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 के प्रावधानों के अंतर्गत में किया गया था। एनर्जी प्रोटेक्शन एक्ट 2001 के तहत में इसकी स्थापना की गई, ताकि यहां पे एनर्जी जो हम यूज कर रहे हैं या फिर जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी मात्रा किस प्रकार से है, ग्रीन एनर्जी किस तरह से यूज होना, कैसे उसका बढ़ावा दिया जाना है, कैसे राज्यों को प्रोटेक्ट करना है, कैसे राज्यों को प्रमोट करना है, कैसे राज्यों को मोटिवेट करना है, कैसे कंपटीशन बढ़ाना है, ये सारा कार्य जो है इसके द्वारा किया जाता है। क्लियर है? चलिए अगला जो हमारा टॉपिक है, हाल ही में केंद्र सरकार ने भारतीय अंतरिक्ष नीति को मंजूरी दे दी है, यानी कि इंडियन स्पेस पॉलिसी 2023 को मंजूरी हाल ही में भारत सरकार के द्वारा दिया गया है। इस पॉलिसी को मंजूरी देने का मतलब अब यह हुआ कि भारत में प्राइवेट सेक्टर की कंपनी अगर स्पेस सेक्टर में इन्वेस्ट करना चाहती है, अगर इस क्षेत्र में कुछ बेहतर कार्य करना चाहती है, तो इस पॉलिसी के तहत इन्हें प्रमोट करने के लिए अलग-अलग प्रोविजंस और अलग-अलग फीचर्स प्रोवाइड भारत सरकार की तरफ से कराया जा रहा है। एक आंकड़ा है कि 2012 से लेकर अब तक भारत में अगर देखोगे तो 100 से ज्यादा कंपनियां, प्राइवेट कंपनियां जो स्पेस सेक्टर के लिए काम कर रही हैं, और इस पॉलिसी के तहत उन्हें बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड होंगे, बहुत सारे सब्सिडीज प्रोवाइड किए जाएंगे, और इनके तहत में इन्हें क्या होगा, ये आने वाले समय में स्पेस इंडस्ट्रीज में बहुत बड़ा योगदान दे पाएंगे, क्योंकि आने वाले समय में स्पेस इंडस्ट्रीज भी एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री बनने वाली है, इकोनॉमी में इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा बढ़ने वाला है, तो इसलिए यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर इस पॉलिसी के सबसे इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स की बात करें तो अभी स्पेस एजेंसी में अगर हम प्राइवेट कंपनीज का कंट्रीब्यूशन देखें तो वो सिर्फ 2% तक है, और इस पॉलिसी के तहत इसे बढ़ाकर करना है 10% तक। ये कुछ इंपॉर्टेंट इसके फीचर हैं जिसे आपको यहां पर ध्यान देने की जरूरत है। क्लियर है? चलिए इसके कुछ और यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। जैसे नई नीति के तहत भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि ISRO, Indian Space Research Organisation, यही जो होगा वो टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कराएगा, रिसर्च प्रोवाइड कराएगा, और अलग-अलग अगर डेवलपमेंट के कार्य किए जा रहे हैं तो उसे रेगुलेट कौन करेगा? तो रेगुलेट करने वाली अगर कोई एजेंसी होगी इन प्राइवेट कंपनीज का तो वो रेगुलेट भी इसरो के द्वारा ही किया जाएगा। अंतरिक्ष क्षेत्र में निजी खिलाड़ियों की अगर कोई भागीदारी वैश्विक अंतरिक्ष अर्थव्यवस्था में अपने योगदान देना चाहता है, इस क्षेत्र में कुछ बेहतर कार्य करना चाहता है, तो जीरो से दो परसेंट से बढ़ाकर दस परसेंट तक का करने का लक्ष्य जो है वो निर्धारित किया गया है। अब यहां पे समझो कि प्राइवेट कंपनीज को रेगुलेट कौन करेगा। बहुत सारे प्राइवेट कंपनीज आएंगे, छोटे बड़े सब आएंगे। इसरो तो एक मेन बॉडी होगा ही, लेकिन इसरो के अंडर में भी एक और एजेंसी काम करने वाला है जिसका नाम है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। ये क्या है? तो ये है आपका एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, और इस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के अंडर में ही जो प्राइवेट कंपनीज स्पेस एजेंसीज के क्षेत्र में कार्य करना चाहते हैं, यानी कि यह एक सरकारी कंपनी है जो कि इसरो के अंतर्गत में आती है, और इसका हेडक्वार्टर भी कहां आपको देखने को मिलेगा? बेंगलुरु में ही देखने को मिलेगा। और इसकी स्थापना 6 मार्च 2019 को किया गया था। तो ये जो पॉलिसी डेवलप किया गया है, ये जो नई पॉलिसी स्पेस पॉलिसी लॉन्च किया गया है, खासकर इस पर फोकस किया गया है ताकि कैसे यहां पर बढ़ाया जा सके। हम जब भी स्पेस एजेंसी की बात करते हैं, प्राइवेट स्पेस एजेंसी की बात करते हैं, तो हमारे जहन में एक बात हमेशा आता है, स्पेसएक्स, जो कि इलॉन मस्क की कंपनी है। नए नए प्रोजेक्ट्स रीयूजेबल हम सैटेलाइट का इस्तेमाल कर रहे हैं उनके द्वारा, और हाल ही में एक सैटेलाइट लॉन्च किया जा रहा है स्पेसएक्स के द्वारा, जो कि अब तक का सबसे शक्तिशाली रॉकेट उसे कहा जा रहा है। तो आने वाले समय में हम उस पर भी डिस्कस करेंगे, उस टॉपिक के ऊपर में। क्लियर है? चलिए अगला, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। क्यों? क्योंकि हाल ही में फिनलैंड को नाटो में शामिल कर लिया गया है। नाटो का मतलब क्या है? नाटो का मतलब है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। एक संधि है जो अब फिनलैंड के शामिल होने के बाद 31 देशों के साथ में मिलकर यह बना हुआ है, यानी कि इस संधि में 31 देश शामिल हैं। आगे मैं आपको बताने वाला हूं नाटो के बारे में बहुत डिटेल में, लेकिन सबसे पहले ये समझ लो फिनलैंड आखिर नाटो में शामिल क्यों हुआ। अभी प्रेजेंट टाइम पर चल रहा है रसिया और यूक्रेन के बीच वॉर, और इस वॉर का हिस्सा रसिया की जो आसपास वाले कंट्री हैं उनको भी डर है कि आने वाले समय में हमारे साथ भी कुछ ऐसा हो सकता है। तो इसीलिए ये कंट्रीज चाहते हैं किसमें शामिल होना, नाटो में शामिल होना, ताकि उन्हें कम से कम सिक्योरिटी प्रोवाइड हो सके। इसी उद्देश्य के साथ में फिनलैंड जो है प्रेजेंट टाइम पर नाटो में शामिल हो चुका है। इसकी महत्वता को आप समझो कि फिनलैंड का जो बॉर्डर है ना, वो लगभग 1340 किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करता है रसिया के साथ में, इसलिए इसे कुछ खास ही डर है। और बाकी कंट्रीज ने भी एप्लीकेशन किया है, यूक्रेन भी बार-बार कोशिश करता है नाटो में शामिल होने का, लेकिन ये वॉर के सिचुएशन में भी वो प्रेजेंट टाइम पर उसमें शामिल नहीं हो पाया है। अब हम बार-बार ये क्यों कह रहे हैं कि नाटो में शामिल हो जाएगा तो उससे रसिया से डर खत्म हो जाएगा, या फिर इतना क्यों एफर्ट लगा रहे हैं लोग नाटो में शामिल होने का? इसके पीछे का रीजन समझो। इसके पीछे का रीजन है, ये ट्रीटी जब साइन किया गया था नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, तो इसके जो संस्थापक देश थे इसके संस्थापक देशों की संख्या कितनी थी? बारह। इसको गठित कब किया गया, यानी कि यह संधि कब किया गया? तो यह किया गया 1949। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है तो बहुत सारे कंट्रीज जो यूएस के साथ में थे और बहुत सारे कंट्रीज कुछ रसिया यानी कि यूएसएसआर के साथ में थे। तो जो यूएस के साथ में उन कंट्रीज को यहां पर यह डर होता है कि अगर आने वाले समय में, जैसे कि हम यूएस का साथ दिए, बाद में हमसे यूएसएसआर बदला ले सकता है। होता है ना कि अगर मान लो दो पावरफुल ताकतें लड़ रही हैं, आप अपने ही आसपास क्षेत्रों में देख लो, और उस पावरफुल ताकतों के बीच में कुछ छोटे-छोटे लोग, कोई उसका समर्थन करते हैं, कोई उसका समर्थन करते हैं, और जब लड़ाई खत्म हो जाता है तो बाद में छोटे-छोटे जो ग्रुप्स होते हैं उनको डर होता है कि कहीं बड़ा ग्रुप उन पे हावी न कर दे। तो अमेरिका की तरफ से एक पहल किया जाता है और उस पहल के तहत में एक संधि का गठन किया जाता है और उस संधि का नाम होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। संस्थापक देश बारह थे, बाद में इसमें धीरे-धीरे देश शामिल होते गए और प्रेजेंट टाइम पर इसमें इकतीस देश शामिल हैं। अब देखो इसकी इंपॉर्टेंस समझो कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का एक आर्टिकल है जिसे हम कहते हैं आर्टिकल फाइव। ये आर्टिकल फाइव कहता है इसका कि अगर इस इकतीस देशों में से अगर किसी एक देश पर भी हमला हुआ तो यह माना जाएगा कि यह हमला सिर्फ इस एक देश पर नहीं हुआ है, यह हमला नाटो पर हुआ है, यानी कि इस इकतीस देशों पर हुआ है, और यह इकतीस देश साथ में मिलकर उस देश के साथ में लड़ सकता है। तो इसीलिए फिनलैंड अगर नाटो में शामिल हो गया और कल को अगर फिनलैंड पे अटैक किया जाता है या वॉर किया जाता है तो बाकी के तीस देश जो हैं वो फिनलैंड के साथ में खड़े हो जाएंगे, इसीलिए इसकी महत्वता बढ़ जाती है। क्लियर हो गया, नाटो के बारे में समझ गए। अब यहां पर नाटो जैसे एक मिलिट्री अलायंस है, यह भी ध्यान रखना, और ब्रुसेल्स बेल्जियम इसका हेडक्वार्टर है। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अगला जो हमारा टॉपिक है, असम का बिहू नृत्य ने हाल ही में Guinness book of world record में शामिल हुआ है, इसे शामिल किया गया है। तो जब भी हम अगर किसी राज्य के खास आर्ट एंड कल्चर के बारे में बात करते हैं, फोक डांस के बारे में बात करते हैं, या फिर अगर वहां का कोई वाद्य यंत्र है उसके बारे में बात करते हैं, तो यहां से कभी ना कभी आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड क्वेश्चन सबसे पूछ दिया जाता है। तो हाल ही में बिहू नृत्य को Guinness book of world record में शामिल किया गया, जो कि असम में प्रेजेंट किया गया था। नव वर्ष का आगमन जैसे जैसे होता है तो धीरे धीरे अलग अलग राज्यों में नव वर्ष के आगमन पे, जो हिंदू नववर्ष होता है उसके आगमन पर अलग अलग राज्यों में अलग अलग तरीके से वहां के परंपरा के हिसाब से जो है प्रोग्राम आयोजित किया जाता है। तो इसी के तहत कहां? असम में आयोजित किया गया, जिसका हिस्सा प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी भी बने थे और इसे Guinness book of world record में शामिल किया गया है। आपसे यहां पर प्रश्न इस तरह से पूछ सकता है कि बिहू नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है, तो आपको आंसर क्या करना है? असम। क्लियर है? अब इसमें कहां पर यह आयोजित किया गया, तो गुवाहाटी के सुरजाई स्टेडियम में इसका आयोजन किया गया और 11,304 नर्तकों द्वारा एक साथ इस नृत्य को किया गया और इसीलिए इसे Guinness book of world record में शामिल किया गया है। ठीक है, कलाकारों की दो श्रेणियों में विश्व रिकॉर्ड बनाने का प्रयास किया। सबसे बड़ा बिहू नृत्य प्रदर्शन और लोक संगीतकारों द्वारा सबसे बड़ा प्रदर्शन किया गया है। क्लियर? अब इसके अलावा कुछ और राज्यों के जो है नववर्ष पर कुछ महोत्सव का आयोजन किया जाता है, कुछ सम्मेलन का आयोजन किया जाता है, तो उसके बारे में भी आप देख लें। जैसे बैसाखी कहाँ का है, विशु कहाँ का है, तो केरल और अन्य पड़ोसी क्षेत्रों का है। नाबा बरसा कहाँ का, तो है पश्चिम बंगाल का है। अब पंथडू आप पिरप्पू तमिलनाडु का है। वह, आ, इसके अलावा वैसाखड़ी सहित पूरे भारत में मनाए जाने वाले विभिन्न पारंपरिक नववर्षों को उत्सव के अवसर पर बधाई दी गई, राष्ट्रपति द्वारा दिया गया। तो ये अलग अलग राज्यों को जो नववर्ष के अवसर पर प्रोग्राम्स आयोजित किए जाते हैं या फिर डांस आयोजित किए जाते हैं, इसके बारे में भी कुछ कुछ बातें आपको यहां पर पता होना चाहिए। क्लियर? चलिए यहां पर एक आखिरी हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हाल ही में आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हाल ही में आम आदमी पार्टी को जो है राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है। सबसे पहले इसमें समझ लो कि राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त अभी वर्तमान समय में कुल पार्टियों की संख्या कितनी है? छह। ये पार्टी कौन कौन सी है? तो सबसे पहले आ जाता है आपका भारतीय जनता पार्टी, उसके बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बहुजन समाजवादी पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवाद और नेशनल पीपुल्स पार्टी के साथ अब लास्ट में जुड़ गया कौन? आम आदमी पार्टी। तो इस तरह से राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त भारत में कुल पार्टियों की संख्या हो गई है छह। डायरेक्ट आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। अब इसके विपरीत कुछ पार्टियों का जो पहले राष्ट्रीय पार्टी हुआ करते थे उन्हें अब इससे बाहर कर दिया गया है। जैसे कौन सी पार्टी है? जैसे तृणमूल कांग्रेस है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी है, एनसीपी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, सीपीआई, इन्होंने अपनी राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा खो दिया है। अब यहां पे दो याद रखिएगा, चुनाव आयोग का निर्णय, चुनाव चिन्ह। जैसे देखो ये चुनाव चिन्ह की हम जब बात करते हैं ना, तो ये आपको जब आपको राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दे दिया जाता है तो इसका सबसे बड़ा जो बेनिफिट होता है ना, आपका चुनाव चिन्ह अब किसी को नहीं दिया जा सकता। किसी भी राज्य में, किसी भी पंचायत में या किसी भी देश के किसी भी हिस्से में आपको वो चुनाव चिन्ह नहीं दिया जाता। तो यहां पर चुनाव चिन्ह आरक्षण एवं आवंटन आदेश 1968 के तहत में निर्धारित मानदंडों पर यह निर्धारित किया गया है। और ये जो चुनाव चिन्ह प्रदान या फिर राज्य राज्य पार्टी का दर्जा, क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा या फिर राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा, ये किस एक्ट के तहत में दिया जाता है? तो ये याद रखिएगा, जन प्रतिनिधि।
अधिनियम 1951 के तहत किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी या फिर राज्य स्तर का पार्टी का दर्जा दिया जाता है। अब किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा कब दिया जाता है? तो कुछ यहां पर कंडीशंस हैं। जैसे पहला कंडीशन देखोगे कि अगर कोई पार्टी चार या उससे ज्यादा, चार या उससे ज्यादा राज्यों के विधानसभा चुनाव में या फिर लोकसभा चुनाव में कम से कम अगर उसने 6% वोट प्राप्त किया है तो उसे राष्ट्रीय स्तर के पार्टी का दर्जा दिया जा सकता है। या फिर अगर कोई पार्टी तीन राज्यों में कम से कम अगर चार लोकसभा सीट जीतकर आती है तो उसे भी राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया जा सकता है। इसके अलावा अगर कोई पार्टी तीन राज्यों में कम से कम लोकसभा चुनाव में कुल सीटों का अगर दो परसेंट सीट भी प्राप्त कर लेती है तो उस पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया जा सकता है। क्लियर है? तो इस तरह से यहां पे आप राष्ट्रीय राजनीतिक पार्टी यानी कि नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज के बारे में याद रखिएगा, कौन-कौन से भी प्रेजेंट टाइम पर नेशनल पॉलिटिक्स है, कौन से एक्ट है या फिर कौन से नियम के तहत चुनाव चिन्ह का आवंटन किया जाता है, इसके फायदे किस प्रकार से होते हैं अगर किसी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दे दिया जाता है तो उनका जो चुनावी, चुनावी कैंपेन होता है, उसका जो बजट होता है वो आप बढ़ा सकते हो अगर किसी पार्टी का राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल गया तो, तो बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं। ठीक, क्लियर बात। तो चलिए आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। जितने भी इस हफ्ते के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे 8 अप्रैल से लेकर 17 अप्रैल तक के, उसे हमने डिस्कस कर लिया है। इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में भी हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ में मिलेंगे, तो आप बने रहिएगा रेगुलर बेसिस पे। लेक्चर पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे साथ जुड़े रहिएगा। तो फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही। Thank you, thank you very much.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।